खबर बलिया से है बलिया में जो हुआ कहीं वो अमरोहा में न हो जाए ठेका गैंग के दबाव मंणी मंजिर ने फांसी लगाई थे आप पता देख अब आप पता देख कि अब अमरोहा में एओ डिपिका को जान का खत्रा है अब बलिया में जो हुआ कहीं वो अमरोहा में न हो जाए एसे कया जो हम लगाए जा रहे है ठेका गैंग के दबाव में बड़ी मंजिर ने फांसी लगाई थी बड़ी कबर आपको बता देख कि अब अमरोहा में एओ डिपिका जान को खत्रा जो है वो बताया जा रहा है ठेका गैंग के दबाव में बड़ी मंजिर ने फांसी लगाई थी तो वहीं नेगर पंचायत दोया की एओ ने हत्या की आश्रंका जो है वो जता ही है आपको बता देख कि नेताओं दबंग कर देख कि अब अमरोहा में एओ डिपिका को जान का खत्रा जो है वो बताया जारा है नेगर पंचायत जोया की एओ ने हत्या की आश्रंका जताई है आपको बता देख कि नेताओं दबंग कर देखने को मिल रहा है ठेके को लेकर दबाओ जो है बनाए जा रहे है फिर्ड में इमानदारी से काम करना जो है इस वक्त अब मुश्किल हो गया है तो अब पुता देख कि बलिया में जो हुआ कहीं वो अमरोहा में ना हो जाए ये सवाल लगातार इस वक्त खड़ा हो रहा है ठेका गैंके दबाओं में मड़ी मंजूर ने फांसी लगाई थी तो वही हमारे सायोगी आश्रीस हमारे साथ जुड़ें एक बार फिर उनका रुख करेंगा आश्रीस जिस तरीके से खबर इस सामने आ रही है और लगातार ये सवाल उठाए कि बलिया में जो हुआ कहीं वो अमरुहा में न हो जाए जिस तरीके से महिला अफसरों के साथ ये उनके उत्पिडन लगातार किया जा रहा है लगातार उन पर दबाओ बनाया जा रहा है तो आश्रीस से हमारा संपर्क ने उपार आपको बता दें कि लगातार फिल्ड में महिला अफसरों का उत्पिडन जो है वो हो रहा है तो वहीं आप बता दें कि डीम के सामने शुकायत करते हुए देपिका जो हम बेहोश होई थी वो महकेमे में मुश्कुल होता हुआ साफ तोर पर दिखाई दे रहा है तो वहीं हमारे से होगे आश्रीस हमारे साथ जुड़े हैं उनका रुप करेंगे आश्रीस जिस तरीके से खबर सामने आई है और अलगातार ये सवाल अपने आपने उठ रहा है पती है उन पर आरोब करमचारियों पर लोगा रही है और ये सनिवार की जब दोगजे बता सुनाने कि ने जिलाजिगारी महुदर से मिली तो बता सुना तो सुना तो मतलब बहुश हो गई इसको लिए का आनन फान में इने जिलास्ताल में बस्ती कराया गया और इनके हालत भी तो बनीय ज़ान नाजू रही है और जो दो करह भाए है उससोर में मेरे करण कि जा रही है को थाह रहा है मैं प्ते umgatum में नि जाश्व विखाह लेकर ताज अब्रेट क्या कूछ हम बताई हमें वह पताई हमें पुलिस ने अपने अजिनस्तों बेजा है मैला दरुगा को बेजा गया है उनकी देखवाली के लिए लगाया गया है फिलाल अभी तो जादे कुछ कहना नहीं चाहरे हैं तो थोड़ा साथ मीडिया के रूबर हुए थी आद नहीं से चाहरे भर गया है पुरित ने साहस Daar करना मुंचल होगया है तुछ आपके लिए आपके लिए है कहाँ कर रहा है और यह लाइट में शाओ झाल कर चाहरे क्हाँ झाल भणै नहीं लम्हाँ करें राप वान मतटे लिए इस जवाब परतार परताली की हो रही है और अभीता के इनकी कोई गुहार नहीं सुनने को तयार नहीं है जी आशुस वहीं जिस तरीके से आपने बताया है कि DM के सामने शुकायत करते हुए दिपिका जो बेहोश हुई थी तो ऐसे में DM का कुछ कहना है इस पूरे मामले को लेकर क्योंकि उनके सामने ही दिपिका शुकायत कर रही थी और उनके सामने ही वो शुकायत करते हुए बेहोश हुई है अचाना कि इनके सुधार रही है पुली दो अप्रिकार की गई उसकी जाच कराई जा रही है जल्दी सबकू साफ हो जाएगा इसमामले में जी आशुस वही और साफतार पर जो है उनके नेताओं और दबंग करमचारियों के गैंग जो है वो परिशान कर रहे हैं दिपिका को लगातार उनसे परिशान है और इसके बाद दिपिका जो डेम के पास पहुंची उन्होंने अपनी बात जो है डेम के सामने रखी तो ऐस परिशासा पढ़ा हुआ है और पुलिस महकमा भी पढ़ा हुआ है क्योंकि जो गुंडे हैं आश्रीस रोकना चाहेंगे आपको सीधी तस्वीरे एक्सक्रूसीव तस्वीरे हम आपने दरश्व को दिखानागा चाहेंगे दिपिका जो है किस तरीके से बेहोश जो है वो डीम आफिस नोंगी तीजिए उनके दुख है अपनी पीडा को विक्त करते कि लगातार जो है दबाव दिपिका पर बनाया जा रहा था लगातार उनसे जबरन जो है साइन कराया जा रहा था तो वहीं किस तरीके से डियम के सामने अपनी बात रखते हुए बेहोश जो है दिपिका हो गई तस्वीर आप एसक्रियोश देख सकते हैं रुक करेंगे अपन पुलिस महकमा है वो भी लापरवा दिखाई दिया और कहीं ने कहीं जो दबंग है जो नेता है उनके उपर भी पुलिस क्या कोई भी खौफ नहीं है ऐसे में साफतर पर समझा जा सकता है कि जो दबंग है वो बेखौफ वोकर घूम रहे हैं जी अब अभी देख सब्सक्राइब कर दिखा जाए तो पूरा तरह यह आवला की रूप में है जो यह तरह नहीं देर सार से प्रतालिक हो रही है डिपका शुक्ला जो यह है तिलाल सातन से लेकर वाप में बात बात चुकी है अब इन अपने जान का भी खत्रा बता रहे हैं अगर में इस तूर पर में अपनी जानकारी तो पहुंचाने के लिए